हम जो मुबाइल में एप्लिकेशन्स यूज करते हैं गाइस क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश किये वोल्ड का सबसे पहला एप्लिकेशन कौन सा था और किसने बनाया था गाइस हमारे भारत में एक ऐसा भी स्टेट है जहां आपको जाने पर पकिस्तान वीजा भी लग सकता है गाइस अगर मैं कहूं कि आपको टोईलेट यूज करने पर पैसा मिलेगा तो तो बने रहे हैं मेरे स्टार्ट इस वीडियो में चलिए ये फैक्स को हम आगे जानते हैं उससे पहले मैं आपको इंट्रो दे दूँ हलो गाइस मेरा नाम है राहूल और मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल फाक्ट ग्लोब में तो चलिए आगे की फैक्स जो है हम स्टार्ट करते हैं गाइस जब हम कोई कंपणी का शेयर खरीतते हैं तो हम इतना खुश होके बोलते हैं कि वो कंपणी जो है वो मेरा है गाइस क्या आपको पता है कि वर्ल्ड का सबसे एक्सपेंशिव शेयर कौन सी कंपणी का है तो चलिए फैक्स को हम डिटेल्स में जानते है एकोर्डिंग टू जून 2021 डेटा ये पता चला है कि बरेन बफेट की जो कंपणी है बाक्षाय हातवे ये कंपणी की सबसे एक्सपेंशिव शेयर आती है जो कंपणी की स्टॉक वेल्यू है वो लगबख 4,15,000 US डॉलर है अप्रोक्सिमेटली 3 मिलियन इंडियन रूपी तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का हमारा फैक्ट नमबर टू गाइस लोग गोबर्मेन सार्विस या जॉब करके पैसा कमाते हैं अगर मैं आपको बोलू कि टोईलेट यूज़ करने पर पैसा मिलता है तो जी हाँ साथ कोरिया में एक प्रोफेसर ने बनाया है इको फ्रेंडली टोईलेट जिसे स्टूडेंस को यूज़ करने पर उनको किप्टो करेंसी मिलती है गाइस ये जो टोईलेट है वो यूनिवर्सिटी की लैप से जुड़ा हुआ है जिससे बायो केस और खाद बनाया जाता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का हमारा फैक्ट नंबर थ्री गाइस क्या आपको पता है हमारी भारत में जो एक ऐसा भी स्टेट है जहां आपको जाने बर पकिस्तान वीजा लगता है गाइस वो स्टेट का नाम है पंजाब अतारी रेल्वे से जो ट्रेन है वो पकिस्तान की तरफ जाती है गाइस आपको ये स्टेशन जाने के लिए पकिस्तान वीजा होना जरूरी है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का हमारा फैक्ट नंबर फोर गाइस हम सब तो इंस्टिग्राम में पोस्ट अप्लोड करते हैं रिल्स अप्लोड करते हैं क्या आपको पता है 2021 के हाइस पेंग सेलिब्रेटी या इंफ्लूएंसर कौन है पूरे वर्ल्ड में तो चलिए फैक्स को जो है हम डिटेल्स में जानते हैं एकोडिंग टू इंफ्लूएंसर मार्केटिंग हब मुझे ये पता चला है कि 2021 के जो हाइस अर्णिंग सेलिब्रेटी या इंफ्लूएंसर का नाम है जो वो जाने माने नाम है वो आपको भी पता है मुझे भी पता है तो उनका नाम जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डू तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का हमारा final और last fact. Guys, mobile तो हम सब use करते हैं, उसके अंदर बहुत सारे applications use करते हैं, like Instagram, Facebook, WhatsApp, सब कुछ use करते हैं. क्या guys, कभी यह जानने की आपने कोशिस किये, कि world का सबसे पहला app कौन सा था, और किस ने बनाया था, और कौन सा साल में बनाया गया था, तो चलिए आगे हम इसको जानते हैं. Guys, जो हमारा पहला application जो बना था, पुरे world में, वो आप भी use कर चुके हैं, मैं भी use कर चुका हूँ, वो Nokia में snap, जो game apps था, वो snack का वो बना था, पुरे world में सब सब पहला application. Guys, ये बना था लगबख 1997 को, और इसको बनाने वाले का नाम था, टीन बर्डर, तो guys, अगर आपको यह सब facts अच्छा लगा, तो जरूर मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए, हो सागे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर इसे share कीजिए, तो मैं मिलता हूँ अगली ऐसी वीडि तो देखिए, तो मिलता हूँ मैं अगले ऐसी वीडियो में, तो बाई बाई